हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास सेकंड की worksheet No 138, जो कि 21 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों maths यानी कि गणित। तो सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे एंड क्लास सेकंड के आगे आप अपना सेक्शन ए, बी या फिर सी जो भी सेक्शन है वो आप लिखेंगे, ठीक है। तो बच्चों 22 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है नेशनल Mathematics डे। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 22 दिसंबर को एक भारत के बहुत ही महान गणितज्ञ रामानुजन जी का जन्मदिन होता है और इसी दिन को नेशनल Mathematics डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है चित्र पहेली। तो यहाँ पे हमें दो चित्र दिए हुए हैं, दोनों ही चित्रों को हमें ध्यान से देखना है और इन दोनों में जो गलतियाँ हैं या जो अंतर हैं उन्हें चुनकर हमें लिखना है। तो देखो, सबसे पहली गलती यहाँ पे जो हमें नज़र आ रही है वो इस मछली के ऊपर एक स्ट्रक्चर बनाई हुई है, जबकि वो यहाँ पर मिसिंग है। तो ये पहला अंतर हो गया। दूसरे अंतर में देखो, यहाँ पे एक तितली, तितली नज़र आ रही है, जबकि वो तितली यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। तो ये दो अंतर हो गए। तीसरे अंतर में देखो, आपको यहाँ पे एक कीड़ा नज़र आएगा, जबकि यहाँ पे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। तो ये तीन अंतर हो गए। और चौथे अंतर को अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे भी आपको कुछ नज़र आ रहा है, शायद तितली है या क्या कुछ तो है, जबकि यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। तो ये चार अंतर आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगले टॉपिक में हमें दे रखा है मज़ेदार पहेलियाँ। प्यारे बच्चों, आपको राष्ट्रीय गणित दिवस की अग्रिम शुभकामनाएं। महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर 1887 को इरोड यानी कि तमिलनाडु, भारत में हुआ था। गणित के क्षेत्र में उनके योगदान को हमेशा याद रखने के लिए हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस यानी कि नेशनल Mathematics डे मनाया जाता है। और इस दिवस को मनाने के पीछे का मुख्य उद्देश्य लोगों में मानवता के विकास के लिए गणित के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है, ठीक है। यानी लोगों में गणित के बारे में ज़्यादा जागरूकता जागे, लोग गणित को ज़्यादा पसंद करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को गणित पसंद नहीं होती है, उन्हें डर लगता है इससे। तो इसको ख़त्म करने के लिए ऐसे कदम उठाए जाते हैं। आप नीचे दी गई पहेलियों के उत्तर बताने का प्रयास कीजिए, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए।
तो बच्चों यहाँ पे देखो, पहला प्रश्न दे रखा है कि एक से सौ तक की गिनती के में अंक आठ कितनी बार लिखा जाता है। तो अगर आप एक से लेकर सौ तक गिनती लिखेंगे तो हमें बताना है कि आठ कितनी बार आएगा। चलो इसको लिख के देखते हैं। अब हम एक से लेकर सौ तक सारी गिनती तो लिख नहीं सकते हैं क्योंकि बहुत टाइम लगेगा, तो हम सिर्फ वो नंबर्स लिखेंगे जिसमें आठ आता है। जैसे कि पहले है आठ, फिर है अठारह, इसके बाद है अट्ठाईस, उसके बाद है thirty eight, forty eight, fifty eight, sixty eight, seventy eight, इसके बाद eighty, eighty one, eighty two, eighty three, इसके बाद आ जाएगा eighty four, eighty five, eighty six, eighty seven, eighty eight, eighty nine, इसके बाद नाइन्टी एट। अब आठ गिनते हैं इसमें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह हो गए। अब यहाँ देखो दो बार आठ है तो सोलह जमा में दो अठारह, यहाँ पे आ जाएगा उन्नीस और ये आ जाएगा बीस, यानी कि आठ यहाँ पे कितनी बार आ रहे हैं, तो सही उत्तर है बीस बार। ठीक है, दूसरा प्रश्न है कि बीसों का सिर काट दिया, ना चोरी ना खून किया। तो यहाँ पे संकेत है कि उत्तर इसी पहेली में है। तो बच्चों आपके शरीर का ऐसा कौन सा हिस्सा है जो कि संख्या में बीस है और जिसका आप सिर काटते हैं? तो ये है देखो, और इसका आंसर आपको इस पहेली में ही दे रखा है जो कि है नाखून। हमारे नाखून उंगलियों में होते हैं और उंगलियां बीस होती हैं और हम अपने नाखून को काटते भी हैं जब ये बड़े हो जाते हैं। तो उत्तर क्या आ जाएगा बच्चों? नाखून। ठीक है, तीसरा प्रश्न है कि राजू के घर उसके कुछ दोस्त आए, उसकी मम्मी ने उसे कुछ सेब उसके दोस्तों को देने के लिए दिए। राजू अगर सभी दोस्तों को एक एक सेब देता है तो उसके पास एक सेब बच जाता है, यानी जितने दोस्त हैं सेब उससे एक ज़्यादा है। अगर वह सभी को दो दो सेब देता है तो एक दोस्त बिना सेब के रह जाता है। तो राजू के दोस्तों और सेबों की संख्या बताइए। तो बच्चों देखो, अब जितने दोस्त हैं उससे सेब एक ज़्यादा है तो इसलिए ये वाला आंसर तो नहीं हो सकता। ठीक है, अब अगर हम पांच दोस्त माने और छः सेब माने तो अगर हम मान लेते हैं ये पांच दोस्त हैं तो अगर इनमें से सबको वो एक एक सेब देगा तो एक बच जाएगा, ये तो ठीक है, लेकिन सेकंड टाइम में अगर वो सबको दो दो देता है तो वो सिर्फ तीन दोस्तों को सेब दे पाएगा और दो दोस्त एक्स्ट्रा बच जाएंगे, तो ये आंसर भी नहीं हो सकता। और पांच सेब तो हो ही नहीं सकता क्योंकि पांच सेब को आप दो दो करके बांट नहीं सकते हैं, तो ये आंसर भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर है चार सेब और तीन दोस्त। ठीक है, अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं कैसे। तीन दोस्त हैं तो हम मान लेते हैं ये तीन दोस्त हैं। अब अगर राजू इन्हें एक एक सेब देता है तो एक सेब एक्स्ट्रा बच जाएगा, लेकिन अब राजू क्या करता है कि वो दो दो सेब देना शुरू करता है, तो दो सेब इन्हें और दो सेब इन्हें अगर देगा तो चार सेब कंप्लीट हो जाएंगे और इस वाले दोस्त को कोई भी सेब नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इसलिए उत्तर है चार सेब और तीन दोस्त। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि गणित से संबंधित पहेलियाँ पूछने के खेल बच्चों के साथ खेलिए। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी maths की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.